नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 60 इयर्स है और आज इनका बर्थडे भी है। तो पहले तो मैं विश कर दूं जन्मदिन की आपको बहुत बहुत बधाई। अब इनके हाथ में अच्छी शुभ sign है, फिर भी चाहिए वैसा जीवन में ग्रोथ नहीं मिला इनको, और उसका कारण है केवल धन रेखा, केवल धन रेखा। तीन चार दिन पहले एक बंदा ऑफिस में आया था किसी को लेकर, उससे मेरा डिस्कशन हुआ था। मैंने कहा यहाँ पर जो भी palm Analysis होता है वो कोई ना कोई दुख होता है तब आता है। एकदम जो सुखी लोग होते हैं वो आप लोगों को हाथ देखने ही नहीं मिलते, क्योंकि वो कभी डॉक्टर के या पामिस्ट्री के पास जाएंगे ही नहीं। जिसको कहीं ना कहीं दर्द होता है वो ही हमारे जैसे लोगों की सेवा लेता है। या तो वो डिजायर ग्रोथ उसे ना मिली हो, या जीवन में कहीं ना कहीं रुकावट हो। ठीक है, ये कोई कमजोर व्यक्ति नहीं है, पर जो ये डिजर्व कर रहे थे वो ग्रोथ इनको जीवन भर नहीं मिला है, अच्छी sign होने के बावजूद भी, पर ऐसे काफी संपन्न है। तो ये सारे सब्जेक्ट लागू होते हैं। तो आप जो हाथ देख रहे हो वो कोई ना कोई प्रॉब्लम होता ही है, उसमें वही व्यक्ति हमारे पास आता है। जो भरपूर ग्रोथ ले रहा है, उसे कोई तकलीफ ही नहीं है, वो पाम देखने नहीं मिलते आप लोगों को। उनकी माइंड लाइन देखो, उनकी हार्ट लाइन देखो, उनकी जीवन रेखा देखो, एक धधकती है, ऐसा चमकती है, एक डिफरेंट तरीका होता है, वो एक अलग ही तरह का पाम होता है। तो ये सारी चीजें है, कोई ना कोई तकलीफ होती है तभी व्यक्ति ये पाम आते हैं। यानी आप लोगों को जो ज्ञान मिल रहा है, जो भी व्यक्ति ये वीडियो देखते होंगे उनको कहीं ना कहीं पूरा ज्ञान नहीं मिल रहा। जो बहुत ज़्यादा सफल लोग होते उनके हाथ आप लोगों को रेयर में ही देखने मिलते। दूसरा, बहुत ज़्यादा बड़े लोग हुए तो वो वीडियो नहीं बनवाते। ये और एक और चीज़ होती है। ये मन में जो था वो बताया, इससे पामिस्ट्री से कोई लेना देना नहीं है, इस हाथ से कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पर देखे थोड़ी सी ये दो उंगलियां ऊपर की तरफ है, ये जब ऊपर होती है तो इनमें निर्णय शक्ति में थोड़ा सा अंतर होता है। जो समय पर निर्णय लेना होता है वो ये ले नहीं पाते, उसके बाद पछतावा होता है, मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था। ये हाथ का कलर भी काफ़ी अच्छा है, पर धन रेखा नहीं है अच्छी।
इस पाम को देखें तो ये स्क्वेरिश पाम है तो ऐसे लोग मेहनती होते हैं और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते हैं। फ़र्स्ट फैलेंज नुकीला कम है तो इधर उधर ध्यान जाता है। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक की ज़रूरत होगी वहाँ पे लॉजिक यूज़ कर पाते, पर मांसल कम है तो कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर होता है व्यक्ति का। फ़र्स्ट उंगली अच्छी खासी बैंड हो रही है तो अच्छे खासे धार्मिक होंगे। सूर्य की उंगली बड़ी है तो ये हिम्मती स्वभाव बताती है। ये उंगली भी फ़र्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुँचती, पर मनी ट्रायंगल है। तो ये जब फ़र्स्ट उंगली फ़र्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुँचती तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। पर इनके मनी ट्रायंगल है तो ये मनी मैनेजमेंट में कमज़ोर नहीं होंगे। अब चलते हैं इनके इंक लगे हुए पाम पर। जब आपका बुध पर्वत इस तरह से दबाओ तो आप मन की बात नहीं कर पाते, और यहाँ पर उभा रहो तो छोटा भी कार्य करे तो उसे व्यक्ति को लगता है कि मेरा नाम होना चाहिए। तो ये इस तरह का स्वभाव रहता है। ये परिवार के साथ बैठे हो या बिज़नेस मीटिंग में बैठे हो, वहाँ से निकलने के बाद याद आता है मुझे ये चीज़ बोलनी थी, ये रह गई। हाँ, कंटिन्यू रेखा है तो बुढ़ापे में अभी एक्चुअल में इनका बुढ़ापा ही चालू है तो आर्थिक रूप से कोई तकलीफ नहीं आती ऐसे लोगों को, जहाँ पर बुध पर इतनी बड़ी लाइनें होती है तो। अब इनके जो सन माउंट पर फिश sign है वो काफ़ी सुंदर sign है, पर केवल ये sign आने से ही व्यक्ति ठीक है, आम लोगों से काफ़ी अच्छा संपन्न होता है, पर इतने से काम नहीं होता। यहाँ से चली और ये ऐसे घुमाव ली। आप देखिए कितने एम एम की बड़ी फिश sign है। ठीक है, थोड़ी मोटी जरूर है, पतली होती है तो ज़्यादा ग्रोथ देती है, पर इस तरह की भी sign व्यक्ति को काफ़ी अच्छा रिलैक्स देती है। अब ये पता नहीं कब आई इनके जीवन में, वो पता नहीं, पर इनकी धन रेखा में दम नहीं था और जीवन भर कब तक नहीं है वो भी मैं बताऊंगा। बाकी ये अगर ये स्क्वायर कंप्लीट होगा तो कभी ना कभी मल्टी सिटी का काम जीवन में रहा होगा ये स्क्वायर के कारण। और बाकी तो कुछ सन माउंट पे और कोई sign तो नज़र नहीं आ रही है। अब वापस उसी फोटोग्राफ में चलते हैं।
और सनलाइन भी देखिए यहाँ से चल रही है, यानी ऐसे लोगों को जब चंद्र पर टच हो जाती है सनलाइन तो लोगों का सहयोग अच्छा मिलता है। इनको हंड्रेड परसेंट लोगों का सहयोग अच्छा मिला होगा और ये कंफर्टेबल इनकम भी देती है, तो ये भी खासियत रही होगी। ऐसे लोगों को तो रियल में पॉलिटिक्स में जाए और यहाँ पर फिश साइन हो और इस तरह की चीज़ हो तो अच्छा प्यार मिलता है लोगों का, बहुत अच्छा प्यार मिलता है। अभी तो इनकी उम्र भी हो गई। शनि पर्वत थोड़ा सा दबा हुआ है, ये हार्ड वर्क कराता है और चीज़ें देरी से प्राप्त करवाते हैं। जो आज मिलनी है वो कल मिलती है, इस तरह की सिचुएशन रहती है। और ये पार्ट अगर दबा होता तो व्यक्ति को इंटरेस्ट भी लेना पड़ता है, यानी ब्याज चुकाना पड़ता है। पर ये पार्ट दबा हुआ नहीं है, केवल ये पार्ट दबा हुआ है, ये थोड़ा सा हार्ड वर्क कराता है, इससे ज़्यादा कोई माइनस पॉइंट नहीं। और कंटिन्यू धन रेखा है, अब सिक्सटी ईयर्स है तो धन रेखा पर आएंगे तो विस्तार से इसके बारे में जानकारी देंगे। यहाँ पर एक लाइन जा रही है, इस तरह की लाइन होती है तो व्यक्ति को चार बेनिफिट मिलती है, पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, और जो भी कार्य करते हैं बड़े स्तर का करते हैं। तो कई लोगों को चारों बेनिफिट मिलती है, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक। और ये इस तरह का फोर्क हो तो अपनी बातें समझाने में बहुत आसानी से व्यक्ति के सामने ये लोग बातें समझा पाते हैं। जुपिटर माउंट बहुत अच्छा है, तो ऐसे लोगों को पारिवारिक और सांसारिक सुख अच्छा प्राप्त होता है। और यहाँ पर ट्रायंगल भी बना हुआ है, तो ये भी एक प्लस पॉइंट है। और ये स्टार होगा यहाँ पर, ये हंड्रेड परसेंट स्टार है ही है, होगा नहीं है ही है। तो ये पीरियड होगा लगभग पैंतालीस के आसपास, पैंतालीस के आसपास या हाँ लगभग पैंतालीस के आसपास समझो, एक दो साल प्लस माइनस, अचानक फॉर्चून राइज हुआ होगा और बड़े-बड़े लोग संपर्क में आए होंगे। कहीं ना कहीं इसने बेनिफिट दी होगी इस स्टार ने। बाकी ट्रायंगल भी है, ये पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ, और न भी प्राप्त करे तो भी व्यक्ति अपने लेवल पर आम लोगों से ज़्यादा अच्छा रहता है, संपन्न रहता है। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये कितनी भी खराब स्थिति आए, ये लाइनें होती है तो व्यक्ति अपने चीज़ों पे अड़िग रहता है, यानी हिलता नहीं। ये एक सबसे बड़ी खासियत और कंटिन्यू प्रोग्रेस देती है।
और अगर ये स्क्वायर बनना होगा तो बत्तीस के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी खरीदी होगी और छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन पर पहुँचे होंगे। अंदरूनी मंगल व्यवस्थित है तो शारीरिक ऊर्जा व्यक्ति में अच्छी पाई जाती है। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है। जब किसी से मिलेंगे तो एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। अब इनका मुझे इंटरनेशनल कनेक्शन पता नहीं, पर इस तरह का चंद्र पर्वत हो तो व्यक्ति का इंटरनेशनल कनेक्शन आता ही है, विदेश से संबंध आता ही है, बहुत ज़्यादा उभार है। ऐसे लोग जब पैसा कमाते हैं तो घर के फर्नीचर और ऑफिस के फर्नीचर देखने लायक होते हैं। सेकंड, अच्छे परचेसर होते हैं, विदेश से संबंध आता है, पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएँ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। ऐसे लोगों को शादी ब्याह में साथ में लेके जाओ तो चार लोग पूछेंगे ये कपड़े कहाँ से लिए, इतने अच्छे परचेसर होते हैं ये लोग। इनको पानी भी एक कोल्ड ड्रिंक्स की तरह मिठास देता है, इतना अच्छा लगता है पानी। तो चंद्र पर्वत काफ़ी अच्छा है। मुझे पता नहीं ये घूमने गए हैं या नहीं गए, विदेश से क्या संबंध है, पर इस तरह का चंद्र पर्वत थाउजेंड परसेंट व्यक्ति को विदेश तो मिनिमम घुमाता ही है। और अच्छी खासी बुध रेखा भी इनके हाथ में है, तो बिजनेस कुशल भी व्यक्ति होता है। पर ये लाइन भी अकेली काम नहीं आती, कहीं ना कहीं, या ये साइन भी अकेले काम नहीं आती। धन रेखा सही होनी जरूरी है। और मनी ट्रायंगल भी बन रहा है, तो इतनी तो संपत्ति जमा कर लेते ये लोग कि बुढ़ापा बहुत शांति से गुजार सके। शुक्र पर्वत व्यवस्थित है, बहुत ज़्यादा उभार भी नहीं है, बहुत ज़्यादा दबा भी नहीं है, तो बहुत ज़्यादा लग्जरी की चाहत भी नहीं होगी और लग्जरी से दूर भी नहीं भागते होंगे। और ये जो जीवन रेखा है ये पूरी घुमाव ले रही है, तो पारिवारिक सोच वाला इंसान होता है। कहीं बाहर भी गया तो पाँच बार दस बार घर में फ़ोन करेगा और परिवार के प्रत्येक व्यक्ति से संपर्क रखता है, इस तरह का व्यक्ति। अब इनकी हृदय रेखा पूरी जुपिटर से टच हो रही है, पर ये इस तरह से मंगल की ओर भी देख रही है, तो गुस्सा भरा रहता है। और 45 से लेके 48 के बीच में एक आध या दो साल थोड़ा सा अनकंफर्टेबल शारीरिक रूप से फील करता है व्यक्ति, इन्होंने भी किया होगा, और भरपूर गुस्सा भरा रहता है। अब मैं इनको पूछूंगा कि ये गुस्सा कब तक था आपको, क्योंकि इस तरह की लाइन जरूरी नहीं कि पूरे जीवन भर गुस्सा रहता है, पर कब तक रहा वो इनसे मुझे जानकारी लेनी होगी। पर ये गुस्सा दिलाती है और जब जुपिटर से टच हो जाती है तो भरोसे लायक इंसान हो जाता है, ये भी एक खासियत होती है।
और हृदय रेखा काफ़ी उत्तम है, आगे चल रही है। मित्रों को, सगे संबंधियों को पैसा देंगे, वो पैसा वापस नहीं आएगा। और यहाँ फ्लट लाइन भी है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और मंगल पर भी खड़ी लाइन है, ये भी एक प्लस पॉइंट है। अगर कोई कानूनी दाव पे चलता हो तो ऐसे लोगों को विजय भी प्राप्त होता है। अब माइंड लाइन पर देखे तो यहाँ से चल रही है जुपिटर से, तो ये महत्वाकांक्षा भी दिखाती है। और यहाँ पर अगर ये ब्रेक होगा, 99% ब्रेक है, तो इस पीरियड में कोई ना कोई ऐसी घटना घटी होगी इकतीस बत्तीस के आसपास जो इनको थोड़ा सा डिस्टर्ब की होगी और उसके बाद जीवन के प्रति सीरियस बने होंगे, क्योंकि यहाँ पर मुझे 100% ब्रेक नज़र आ रहा है। और ये जब पैरेलल होती है तो दबाव में भी रहता है जीवन, तो छः सात साल दबाव में भी यहाँ आगे रहा होगा। और उसके बाद माइंड लाइन सीधी चलकर अप टू एंड तक चल रही है। तो माइंड लाइन काफ़ी उत्तम है। तो बुद्धि प्रतिभा भरपूर होती है, कोई ना कोई ज्ञान लेते रहते, फालतू बैठते नहीं, और अपने बुद्धि के बल पर व्यक्ति विकास भी करता है। अब इनके जीवन रेखा पर देखें तो ये फर्स्ट जो राहु रेखा इनको काटी है, उसके पहले भी एक छोटी सी रेखा ने काटा था। ये फर्स्ट 28 में काटी है, उस समय कोई ना कोई तकलीफ आई होगी। उसके तीन साल पहले भी एक छोटी रेखा ने काटा था और उसके पहले भी कट है चार पाँच साल पहले। पर सिक्सटी ईयर्स के व्यक्ति का इतना पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है। ट्वेंटी एट, फिर थर्टी वन में एक राहु रेखा ने काटा, एक थर्टी सिक्स में काटी है राहु रेखा, एक थर्टी नाइन में काटी है, sorry twenty eight, thirty one, thirty six, फिर थर्टी नाइन, फोर्टी वन और एक offshoot near and dearer forty three के आसपास दिख रहा है और फोर्टी फाइव में भी एक राहु रेखा काट रही है। मैं वापस रिपीट करता हूँ, twenty eight, thirty one, thirty six, thirty nine, forty one और फोर्टी थ्री में नियर एंड डियरर और, और जो ऑफशूट है और लास्ट में फोर्टी फाइव, और जो ऑफशूट है वो ट्वेंटी थ्री से स्टार्ट हो रहे तो अप टू ये फोर्टी थ्री तक कंटिन्यू चल रहे थे ऑफशूट। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑफशूट थे इनको, तो बहुत अच्छी बेनिफिट भी इनको जीवन में मिली होगी इस पीरियड में। और इसके बाद के जो ऑफशूट है वो इनके दूसरे फोटोग्राफ से हम कलेक्ट करते हैं, वो इस फोटोग्राफ में नज़र आ रहे हैं।
उसके बाद के ये ऑफशूट 48 का ऑफशूट है और इसमें छोटी सी राहु रेखा भी काट रही है। फिर 49 के आसपास का ऑफशूट है, उसमें भी राहु रेखा काट रही है। 51 का एक ऑफशूट है, 57 का है और 59 का और उसके बाद कोई ऐसी ना राहु रेखा दिख रही है, ना कोई रेखा कट करते, एक मामूली सी रेखा कट करते दिख रही है 60 के आसपास। उसके बाद कोई बहुत ज़्यादा राहु रेखा है और ना ऑफशूट नज़र आ रहा है। ये है तो ये बहुत दूर है, लगभग तेरह, बारह, तेरह साल के बाद है, यानी सिक्स सेवेंटी थ्री के आसपास, और ये अच्छा खासा घुमाव ले रही है। अब इनके क्लोजअप की ओर चलते हैं। यहाँ पर देखिए, इनकी धन रेखा में यहाँ तक ये मोटी चली, जैसे नाली नुमा होती है वैसी चली ये पीरियड तक, थर्टी सिक्स तक, यानी ये भी कम ग्रोथ देती है। पहला झटका लगा इनको अट्ठाईस के आसपास, भरपूर कोई ना कोई नुकसान गया होगा इनको, क्योंकि बड़ा कट था ये। उसके बाद छोटे छोटे कट आते ही गए और एक थोड़ा सा बड़ा थर्टी थ्री के आसपास भी लग रहा है, और एक थर्टी फाइव के आसपास, एक थर्टी सेवन के आसपास, एक फोर्टी वन के आसपास, फोर्टी थ्री के आसपास, फोर्टी फाइव, फोर्टी सिक्स के आसपास। और ये लगभग या तो इन्वेस्टमेंट हुआ होगा या इसने घाटा दिया होगा। ये लाइन फोर्टी नाइन के आसपास है, फिफ्टी वन के आसपास या फिफ्टी टू के आसपास, फिफ्टी थ्री के आसपास, या तो इन्वेस्टमेंट हुआ होगा या कोई ना कोई नुकसान गया होगा इनको। और एक भी दमदार धन रेखा है ही नहीं, ये सारी देखो आप फैली हुई है, इस इतनी चौड़ाई वाली धन रेखा है। ये तो एक धागा था तो ये कहीं ना कहीं बचे, बाकी ये पूरी फैली हुई धन रेखा है, पूरी इस तरह से चल रही है। इतनी चौड़ी धन रेखा कभी ग्रोथ नहीं देती। धन रेखा के बहुत तरह के प्रकार होते हैं, उसमें से एक ये नई टाइप का प्रकार है। उसके बाद देखें तो यहाँ पर कुछ ना कुछ अच्छी बेनिफिट इनको मिली होगी। ये साल गया होगा इनका लगभग 50 से लेके 50 से लेकर 55 तक कोई ना कोई बिजनेस में अच्छी बेनिफिट इनको मिली होगी इस धन रेखा के कारण। इसमें थोड़ा सा कम दबाव दिख रहा है। उसके बाद आगे चले तो ये घुमाव ले रही है, पर यहाँ पर भी कोई ऐसा दमदार धन धन रेखा नहीं है, फैली हुई है। तो बहुत ज़्यादा ग्रोथ तो इनके हाथ में केवल ये धन रेखा दिखाई दे रही है। अगर इसको गिने तो सिक्सटी सिक्सटी फाइव के आसपास ही ये धन रेखा थोड़ी सी मजबूत हो रही है तो कोई ना कोई ऐसा कार्य होगा जो सिक्सटी फाइव के बाद इनको ज़्यादा ग्रोथ मिलेगी। बाकी इतनी ग्रोथ तो इनके हाथ में ज़्यादा दिख नहीं रही है। और उसमें भी कट देखिए, एक कट लग रहा है लगभग फिफ्टी नाइन के आसपास, एक कट लगभग सिक्सटी थ्री के आसपास लग रहा है। तो जैसे इनको यहाँ पर कट लगे वैसे आगे भी चल रहे। और एक और है, पर ये भी कोई दमदार नहीं है। ये एक यहाँ से ये थोड़ी सी व्यवस्थित होते हुए दिख रही है, जो मैंने उम्र बताई, ये लगभग सिक्सटी सिक्सटी फाइव के आसपास से। वो उसके बाद कोई ज़्यादा डिस्टर्बेंस इनके लाइन में नहीं है। और यहाँ पर देखें तो ये गोपुच्छ रेखा बन रही है, ये भी इनको अच्छी, यानी बुढ़ापा इनका ग्रोथ वाला जाएगा दो पाँच साल के बाद, पाँच साल के बाद इनका बुढ़ापा थोड़ा सा अच्छा जाएगा, ये ज़्यादा कमाई करेंगे जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी। ये इस तरह से संकेत दिख रहे इनके हाथ में। पर ये तो पूरा समय कम ग्रोथ वाला ही रहा होगा, यानी केवल अच्छी sign आने से ही काम नहीं होता, कहीं ना कहीं हमें दूसरी वस्तुएं भी साथ में अच्छी चाहिए। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।